नमस्कार, देश और दुनिया की कुछ खास खबरों के साथ मैं निधि हाजिर हूँ MP News पर। चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर रात भर हुई बर्फबारी के बाद उसे बंद कर दिया गया है, जबकि जम्मू कश्मीर के डोडा जिले के गुरमुल गांव में भारी बारिश के बाद हुए भूस्खलन की वजह से आठ परिवारों को सुरक्षित स्थानों पर ले जाया गया है। अधिकारियों ने बताया कि 270 किलोमीटर लंबे राजमार्ग पर स्थित जवाहर टनल की जमीन पर बर्फ की 9 इंच मोटी परत जमा हो गई है और बारिश के बाद कई स्थानों पर भूस्खलन की वजह से सड़कें बाधित भी हुई है। सड़क पर यातायात तेजी से बहाल करने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। ये सड़क कश्मीर घाटी को देश के अन्य हिस्सों से जोड़ती है। तो अच्छी बर्फबारी और ठंड का असर देखने को मिल रहा है जम्मू कश्मीर में। अगली अपडेट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज फिक्की की तिरानवीं वार्षिक आम सभा को और वार्षिक सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान पीएम मोदी ने कहा कि हम लोगों ने 2020 के मैच में तेजी के साथ बहुत कुछ बदलते देखा है, लेकिन 2020 के इस वर्ष ने सभी को मात दे दी है। इतने उतार चढ़ाव से देश और दुनिया गुजरी है कि कुछ वर्षों बाद जब हम कोरोना काल को याद करेंगे तो शायद यकीन ही नहीं हो पाएगा। लेकिन अच्छी बात यह रही कि जितनी तेजी से हालात बिगड़े उतनी ही तेजी के साथ सुधर भी रहे हैं। कृषि कानून को लेकर पीएम बोले कि नए कानून के बाद किसानों को नए बाजार मिल सकेंगे, नए विकल्प मिलेंगे, टेक्नोलॉजी का लाभ मिलेगा, देश का कोल्ड स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर आधुनिक होगा और इन सब से कृषि क्षेत्र में सबसे ज्यादा निवेश होगा। अगली अपडेट, कांग्रेस के नेता कपिल सिब्बल ने किसान आंदोलन को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तंज कसा है। सिब्बल ने ट्वीट कर कहा कि 2014 में प्रधानमंत्री ने कहा था, कुछ कहिए कुछ सुनिए, लेकिन तब से मोदी जी आपने सब कुछ कहा पर कभी भी नहीं सुना। उनके इस ट्वीट के बाद लोग जमकर अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं और सोशल मीडिया पर यह ट्वीट छाया हुआ है। आपको बता दें, इससे पहले कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्रीय कृषि कानूनों के खिलाफ कई किसान संगठनों के विरोध प्रदर्शन की पृष्ठभूमि में शुक्रवार को दावा किया कि देश के कृषक पंजाब के किसानों के बराबर आय चाहते हैं, लेकिन केंद्र सरकार उनकी आय बिहार के किसानों के बराबर करने चाहती है। बात करेंगे कोरोना संक्रमण को लेकर, तो देश में पिछले 24 घंटों में तीस हजार छह नए संक्रमित मरीज सामने आए हैं। वहीं 442 लोग कोरोना से जिंदगी की जंग हार गए। अच्छी बात यह है कि बीते दिन तैंतीस हजार चार सौ चौरानवे मरीज कोरोना से स्वस्थ भी हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार भारत में कोरोना के कुल मामले बढ़कर अंठानवे लाख छब्बीस हजार हो चुके हैं। इनमें से अब तक एक लाख बयालीस हजार छह सौ अट्ठाईस लोगों को अपनी जान भी गंवानी पड़ी है। कुल एक्टिव केसेस घटकर तीन लाख साठ हजार हो गए हैं। अब तक कुल तिरानवे लाख चौबीस हजार लोग कोरोना को मात देकर स्वस्थ भी हुए हैं। वहीं कोरोना के ही संबंध में अगर हम बात करें तो फ्रांस में कोरोना के मामले थमने का नाम ही नहीं ले रहे हैं।
हर रोज़ कोरोना में जो नए आंकड़े सामने आ रहे हैं वो चौंकाने वाले हैं। इसी को देखते हुए फ्रांस सरकार अब सख्त कदम उठा रही है। फ्रांस में अब नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान कर दिया गया है। फ्रांस सरकार ने कोरोना महामारी को देखते हुए 15 दिसंबर से नाइट कर्फ्यू घोषित किया है। 15 दिसंबर से रात 8 बजे से सुबह 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू लागू रहेगा। इसके अलावा नए साल की पूर्व संध्या पर जश्न के लिए भीड़ जुटाने वालों पर भी सख्ती की जाएगी। हालांकि फ्रांस में कोरोना के नए मामलों में गिरावट का दावा किया जा रहा है, लेकिन सरकार कोरोना को लेकर किसी भी तरह की ढिलाई नहीं बरतना चाहती और एहतियात के तौर पर नाइट कर्फ्यू का निर्णय लिया गया है। बात करेंगे कोरोना वैक्सीन को लेकर तो यूके, बहरीन, कनाडा के बाद अब अमेरिका में फाइजर कोविड 19 वैक्सीन को मंजूरी दे दी गई है। US Food and Drug Administration ने फाइजर और बायोटेक द्वारा विकसित कोरोना वायरस वैक्सीन को इमरजेंसी अप्रूवल दिया है, जो कोविड 19 की रोकथाम के लिए अमेरिका में आने वाली पहली दवा है। एफडीए आयुक्त डॉक्टर स्टीफन हैन ने शुक्रवार रात एक बयान में इस खबर की पुष्टि कर दी है। तो देश और दुनिया की कुछ खास खबरों में फिलहाल इतना ही, लेकिन मध्य प्रदेश से जुड़ी अन्य खबरें MP News पर लगातार जारी हैं। आप भी बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. धन्यवाद।